कॉंग्रेस ने एक बाद फिर से आम आदमी पार्टी पा निशान असाधा है कॉंग्रेस ने दिल्ली के सियम से सवाल पूछा कि उत्राखंड के युवाओं के रोचगार के लिए आम आदमी पार्टी का प्लान क्या है कि अर्विंद को इस बात का जबाब देना चाहिए कि उत्राखंड की प्रॉब्लम क्या है ये समझना बहुत जरूरी है या डिप्टीस ये वहाँ होके आए हैं जिस तरह से बिजली का वादा कर रहे हैं तो मैं ये पूछना चाहता हूँ मनिश शोदिया से भी और किजरिवाल या आम आधी पार्टी से कि उत्राखंड के मुद्दे क्या है ये समझना बहुत आवश्य है यदि मैं बात करूँ तो उपमुख्य मंत्री के छेतर में काफी तादाद में उत्राखंड के मेरे साथ ही रहते हैं उत्राखंड की में दिक्कत है युवाव के लिए रुजगार और आप थोड़ा सा इत्यास में जाएंगे तो उत्राखंड आज दिल्ली के अंदर निवास करता है उत्राखंड वासी काफी तादाद मेंचे बुराडी हो विनो नगरी एस्ट वैस्ट करावन लागर हो दौरका हो या फिर आपके आरके पुरम हो या निदिल्ली हो यहां जो लोग परवासी उत्राखंड से आए वो रोजगार की तलास में है उत्राखंड का जो मुद्दा है वो बेरोजगारी है उत्राखंड के लिए मुद्दा बिजली नहीं है सबसे बड़ा मुद्दा है वहाँ पे बेरोजगारी तो अरविंद जाकर के क्यों नहीं बताते कि उत्राखंट के युवाओ के लिए मैं रोजगार जनरेट करूँगा मालू मैं क्यों नहीं करते हैं इसलिए नहीं करते हैं कि दिल्ली के आज तक युवाओ को उनका हक नहीं मिल पाया है उनके प्रशनों के जबाब नहीं मिलते हैं कि रोजगार के नाम पे किया गया वादा आरविंद का कहा गया आरविंद दिल्ली के युवाओं से जब ये रोजगार की बात करेंगे तो प्रशन आएंगे तो उत्राखंड के लोगों के बीच में जाके अरविंद बोले ना कि दिल्ली के उत्राखंड में मैंने इतने लोगों को रोजगार दिया है उत्राखंड के जो प्रवासी यहां रहते हैं कितने युवाव को रोजगार मिला है जिस से जाकर के वोट मांगने के लिए वाँ उमीद रख रहे हैं तो उत्राखंड के युवाव उनसे प्रश्ण पूछेंगे कि बिजली नहीं मुझे रोजगार चाहिए प्रश्ण पूछने जरूरी